आज हम आगे हैं गबर कड़ी वालों के पास जो कि भाई लक्षमि नगर कृष्णा नगर जील कुछ भी कह सकते हूं यहां पर बहुत ही पेमाद तो बैद चलते हैं अंकल जी के पास और करते हैं बात अंकल जी से नमस्कार अंकल जी कैसे हो बड़ी नमस्कार जी क्या खिला यह तो आपको देख लो इतलो किलो कढ़ी आ जाती है समय मैं देख सकते हो अंकल नी खिला रहे हैं बाई कडी चावन बात करते है थोड़ीं चल रहें भीप लिए ब सी इस बदेग डेख सथे हो बाइं कितरा इन को पीड़ क होतने हैं आपको यह पर दुकान को पचास साल करी पहले प।ा जी लगाते जैंगे बड़े बढ़ी है तो बजी पचाश साल हो चुके है कि देखो किदेर बाई कड़ीचाओल होने वाली है कड़ी जी हाँ सतरगी है फुल सो गिल भे खाने के लिए ये पड़े भी ने सोचा था आई करीज को कड़ी दिखा देता हूं और अंगर योशु चावल लगाती है के अंदर कितने की प्लेट अने वाली है तो धही रिटोग छोड़ घ्रिण गभर्नाम किसके है इसी बात करते हैं अनुडल फ्रमें कितने है इस कितने हम प्लेट नाम W runner ऐसी बई गबबर के यहां पर कडी चावल भूत मशूर है तो बई यहां आसकते हो सबसे पहले एड्रस कूछते हैं एड्रस के अउने अला अगल यहां के यह जील चोंग है जील चोंग है तीनसा दसका बश्टाप अच्छा वैसे तो लोकेशन अगर गूगल पर भी डालोग इस दो डालते हैं सर वैसे दो अब ह reason बाइभ दे और कोयो मांगता है तो वैसे दो आते है Turkey यह आगया मसालािपह यह चाओ कियो occupa करते आटेस्ट और कैसी हो वाली है principal या रख दिया है हमने भाई यह देख सकते हो भाई तीन प्रकोड़े डाले अंकल ने और वाई कडी चावल देखो बिल्कुल भाईजा वैसे बिल्कुल मस्त हो चुके हैं यह देखो फुल कडी कडी और चावल भाई और साथ में मिर्चकाचार चटनी प्याज तो यह दिये और करते हैं टेस्ट और बताते हैं कैसे होने वाला है तो भाई पहली भाई ले रहा हूं तो भाई यह तो एकदब मस्त होने वाला है तो आओ और गबबर के कडी चावल एक बारी खाओ